मुझाज़ आप देख रहे हैं नमस्कार आप देख रहे हैं दी कंटाप मैं हूँ प्रफुल सोशल मीडिया पे कुछ दिनों से और एक कल से वीडियो वायरल हो रहा है एक मद परदेश का और दूसरा उत्तर परदेश का और दोनों वीडियो में एक इनसान की और दो मुख मंत्रियों की अलग अलग कहानी है दरसल यह वीडियो हमारे परदान सेवक के साथ साथ दो मुख मंत्रियों का है एक तो उत्तर परदेश की पहले हम बात कर लेते हैं कल उत्तर परदेश में हमारे परदान सेवक थे और उत्तर परदेश में उन्होंने कल पुर्वांचल एक्सप्रेशवे का उद घाटन किया यहां Expressway कहा जा रहा है कि उत्तर परदेश की जनता के लिए या उत्तर परदेश के लिए तौफा है यानि परधान सेवक के तरप से यह बड़ा गिफ्ट दिया गया है उत्तर परदेश की जनता को यहां Expressway नौजीलो को एक साथ जोड़ने का कारे करेगा खेर थोड़ा से मैं एक्सप्रेसवे के बारे में बता दू, उसके बाद हम वीडियो पे आते हैं यह यूपी के लिए बड़ा तौफा माना जा रहा है करीब 341 किलोमिटर लंबा एक्सप्रेसवे पूर्वी और पश्वी यूपी यानि दोनों को जोड़ेगा एक्सप्रेसवे लखनाव के चांद सराय से सुरू होगा और गाजीपूर तक पहुचेगा इसे बनाने में 22,497 क्रूर रुपे का खर्चाया है इसे एक्सप्रेसवे नौजजीलो, लखनाव, बाराबंकी, अमेठी, अयोध्या, सुल्तानपूर, अमेडकर नगर, आजमगड, मौव और गाजीपूर से होकर निकलेगा परधान मंतरी नरेंदर मोदी ने जुलाई 2018 में आजमगड से इसकी अधार सिला रखी थी जबकि वहाँ पे सपा यानि समाजबादियों का कहना है कि यह एक्सप्रेसवे समाजबादी परधिती के सरकार के दोरान रखी गए थी अभी परधान सेवक सिर्फ फीता काटे हैं खेर, हम में इन मुद्दे पे आते हैं, हमारा जो वीडियो है, उस पे आठते हैं वीडियो में आपको हम दिखा रहे हैं, स्क्रीन पे चले ही वीडियो आप देख रहे हैं कि हमारे परधान सेवक का काफिला है एक्सप्रेसवे पे और उसके पीछे भगवा कपड़ा पहने, गेरुआ कपड़ा पहने, उत्तर परदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित ना दो दिखजों की कहानी इस वीडियो में है, दरसल दो राष्ट निर्माताओं, दो हिंदू हिर्दै समराटों की कहानी इस वीडियो में है, कि एक हिंदू हिर्दै समराट पीछे पीछे गाली के लिए चल रहा है, और दूसरा हिंदू हिर्दै समराट राष्ट निर्माता, आधुनिक भारत काया भाग विधाता यानि हमारे देश के परधान से वक गाड़ी में चल नहीं है यानि उत्तर परदेश के मुखी आईएगू या दितनाथ को उस गाड़ी में भी बैठने का सौभाग पराप्त नहीं हुआ या क्यों नहीं हुआ इस पे हम आगे चर्चा करेंगे उसके बाद दूसरी वीडियो आपको दिखाते हैं दूसरी वीडियो भी आप देख रहे हूंगे कि यहां मद्द परदेश के सिवराज सिंग चौखान की है मद्द परदेश के मुख मंत्री हैं समवैधानिक पोष्ट पे बैठे हुए है और हमारे परदान सेवक मद्द परदेश पहुँचे थे और सिवराज सिंग उनके साथ कदम से कदम मिला कर चलने की कोशिस कर रहे है तब तक उनको बीच में ही रोक दिया जाता है कि नए पीछे आईए और बीच में ही उनको रोक के कहा जाता है कि आप परदान सेवक से पीछे हटिए मुख मंत्री साहब पीछे हट जाते हैं उनका बाजू पकड़कर पीछे कर दिया जाता है एक तरफ योगी आदितनाद गारी के पीछे-पीछे अकेला दोड़ रहें और दूसरी तरफ मद्परदेश का वीडियो जिसमें सिवराज सिंग को भी पीछे कर दिया जाता है यह क्यों पीछे किया जाता है? चलिए इसका कारल हम बताते हैं आपको दरसल हमारे परधान सिवक अपने आपको महान बनाना चाहते हैं या महान घोशित करना चाहते हैं वो चाहते हैं कि आने वाली नशले हमें याद करे हमारे मेहनत के लिए हमारे कारे के लिए हमारे इस देश के समरपन के लिए वो चाहते हैं कि हम इंद्रा गांदी, पंडी जुहालाल नहरू के सरदार बल्ला भाई पटेल जैसे या और भी हमारे देश के जो परधान मंत्री रहे हैं उनके सिरेणी में हम खड़ा हो जाएं वो चाहते हैं कि हमारी काथा, हमारी करनी को लोग याद रखें लेकिन वो काम्याब नहीं हो पाते हैं क्योंकि कहते हैं कि जब भी कुछ वो करना चाहते हैं, जब कुछ ठीक ठाक करना चाहते हैं, वो कुछ न कुछ गलत हो जाता है, अनहोनी हो जाती है और यही इनके साथ हो रहा है दरसल परधान सेवक सत्ता के हंकार में इसकदर चूर है अपने नयम फेम के चकर में इसकदर चूर है कि वो दो मुख मंत्रियों का अपमान करने में कोई कसर नहीं छोड़ा एक संबैधानिक पोश्ट पे बैठे हुए बैक्ति को अपने काफिले से पीछे करवा देते हैं वहीं दूसरे को उनके गाड़ी के पीछे-पीछे पैदल दोरना पड़ता है सोचिए कि हमारे परधान सेवक कैमरा जीवी है कैमरा का कितना भूखा है वहीं दूसरे तरफ यहां भी बोलते हैं कि मास्क है जरूरी दो गज की दूरी और वहीं आप जितनी भी उनकी संबोधन देखेंगे जितनी भी पब्लिक गेदरिंग देखेंगे हमारे परधान सेवक बीना मास्क के आते हैं क्यों? क्योंकि कैमरे में फोटो अच्छा आना चाहिए कैमरे के सामने लूक अच्छा आना चाहिए ताकि वो फोटो इन फ्यूचर दिखाया जा सके बताया जा सके कि हमारे परधान सेवक बहुत महां थे वो चाहते हैं कि हम पंडि जोहार लाल नहरू के तरह अमर हो जाए आज ट्रेंड थोड़ा सा चला है कि भारत के भागे बिधाता यानि आधूनिक भारत के निर्माता पंडि जोहाला लेहरू को कहा जाता है वही काम हमारे परधान सेवक करना चाहते हैं लेकिन इस सब में इस अहंकार में वो भूल जा रहे हैं कि सम्वाद्धानिक पोश्ट पे बैठे दो बेक्तियों की गरिमा का हनन कर रहे हैं दो बेक्तियों को अफमानित कर रहे हैं यानि एक तरफ योगी आधितनात दोसरी तरफ मुख मंतरी मध्यपरदिस के सिवरासिंट चोहान खेद अब देखनेते हैं कि योगी आधितनाथ और परधान मंतरी नरेंद्र मोदी की अन्बन की कहानिया आपके सामने कुछ दिन पहले जग जाहिर हुई थी और दोनों हिंदू हिर्दै समराथ हैं दोनों राष्ट निर्मान के लिए करतब निश्टा से आत्म समर्पित कर दी हैं खुद को खुद को आत्म समर्पित भी किये हैं और कहते हैं कि हम दोनों मिलकर राष्ट का निर्मान करेंगे अब दो जो धाओं के बीच में दो राश्च निर्माताओं के बीच में ये देश कहां exist करता है सम्भिधान कहां exist करता है ये सब देखने वाली बात है किकेंकि हमारे परदान से वक अपने कैमरे के सामने किसी को नहीं आना देना चाहते हैं उनके फोटो फ्रेम में कोई आये ही ना, क्योंकि फोटो फ्रेम खराब हो जाएगा, वीडियो खराब हो जाएगा, इसलिए वो चाहते हैं कि हर कोई पीछे रहे, इसलिए मुखमंत्रियों को पीछे धक्का दे दिया जता है, खेर, अगर आप हमारे चैनल को देख रहे हैं, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाईए, और उत्तर परदेश नहीं किया, हर जगह की ऐसी खबरे हम आप तक पहुंचाते रहेंगे,